Salaar के मेकर्स और दो बड़े नेशनल चेन PVR INOX और Miraj सिनेमाज के बीच अनबन की खबरें चर्चा में बनी हुई हैं। हाल ही में सुनने को मिला कि salaar को नॉर्थ इंडिया में स्क्रीन्स नहीं दी गई, क्योंकि PVR INOX और Miraj सिनेमाज ने अपनी सारी स्क्रीन डंकी को दे दी। हालांकि बीते दिन पीवीआर के मैनेजमेंट की तरफ से एक बयान जारी किया गया और इन खबरों को बेबुनियाद बताया गया, लेकिन अब एक बार फिर दाल में कुछ काला होने की बात सामने आ रही है। Prabhas की film salaar को लेकर मुंबई के एक बड़े थिएटर मालिक ने कहा है कि उन्हें film की स्क्रीनिंग से रोका गया। उन्होंने salaar को बर्बाद करने के आरोपों को सच बताया है। गेयटी गैलेक्सी के मालिक मनोज देसाई ने यूट्यूब चैनल वायरल bollywood के साथ बातचीत में अपनी बात रखी। गुरुवार को उन्होंने बिना किसी का नाम लिए कहा कि वो लोग salaar की बुकिंग नहीं होने दे रहे हैं। मनोज देसाई ने कहा, film कल रिलीज हो रही है और वो अभी भी लड़ रहे हैं। साउथ के मल्टीप्लेक्स में film को रिलीज ना करने का Prabhas का फैसला सही है। प्रोड्यूसर मुझसे पूछ रहे हैं कि मैं बुकिंग क्यों नहीं शुरू करूंगा, लेकिन वो लोग मुझे ऐसा करने नहीं दे रहे हैं। मैं इस मुद्दे को सुलझाने की कोशिश कर रहा हूँ। salaar को नॉर्थ इंडिया में स्क्रीनिंग्स न मिलने पर film के मेकर्स ने भी कड़ा कदम उठाया। रिपोर्ट्स के अनुसार उन्होंने साउथ के किसी भी PVR INOX और Miraj सिनेमाज में salaar को रिलीज करने से मना कर दिया है।